Radio KGMU Goonj 89.6 FM.
इस समय आपने ट्यून इन किया हुआ है रेडियो KGMU Goonj 89.6 FM। मेरा नाम विनय है और ये शो है star of The City. और आज के शो में हमारे खास मेहमान हैं Dr. Akhilesh Mishra, जो ट्रांसपोर्ट के स्पेशल सेक्रेटरी हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में।
नमस्कार विनय जी, कैसे हैं आप?
मैं एकदम बढ़िया हूँ और आपको देख के और भी अच्छा हो गया हूँ। आपकी जो पर्सनैलिटी है, मैंने सोचा था कि एक आईएएस ऑफिसर आएंगे, एक सोफिस्टिकेटेड वे में हम उनसे बात करेंगे, हाय हेलो करेंगे, लेकिन आपको देखकर ऐसा फील हो रहा है वाह, आज का संडे का दिन मेरा <laughs> एकदम बन गया है। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप अपना परिचय अपनी ज़ुबानी तमाम जो हमें इस समय लोग सुन रहे हैं उनको दें।
आ, सभी श्रोताओं को नमस्कार करता हूँ। मेरा नाम है Dr. Akhilesh Mishra. आ, मैं केंद्रीय विद्यालय बनारस यूनिवर्सिटी से मैंने अपनी स्कूलिंग की है। स्कूलिंग करने के बाद मैंने वहीं से अपने कॉलेज किए इंस्टीट्यूट ऑफ एग्रीकल्चर साइंसेस से, और मैंने पीएचडी कर रखी है जेनेटिक्स विषय में, अनुवांशिकी विषय में।
जी।
आ, ऐसा करने के बाद फिर मैं उत्तर प्रदेश सरकार में आ गया जॉब करने के लिए as a PCS officer provincial civil services में, और आज की डेट में मैं आईएएस ऑफिसर हूँ। दो हज़ार नौ बैच आईएएस ऑफिसर हूँ, और प्रेजेंटली जो मेरी पोस्टिंग है, जो मेरा पद है, वो है special secretary transport Uttar Pradesh.
क्या बात है। तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि कैसी पर्सनैलिटी हमारे बीच मौजूद है। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज जो हमारा शो है star of The City, उसमें हम मेहमान को इसलिए आमंत्रित करते हैं कि इस सारी चीज़ों के अलावा एक और ऐसा टैलेंट होता है जिसके बारे में शायद हम जानते नहीं हैं। तो वैसे ही टैलेंट के बारे में हम बात करेंगे Dr. Akhilesh Mishra से, वो जानेंगे। लेकिन कहते हैं ना, इंतज़ार का फल बड़ा मीठा होता है, तो थोड़ा सा इंतज़ार करिए, हम आपको बताएंगे कि किस टैलेंट के चलते आज Dr. Akhilesh Mishra ji हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं star of The City में। बहुत सारे लोग उत्सुक हैं कि एक आईएएस ऑफिसर जो है क्या टैलेंट ऐसा रखते हैं जिसके चलते आज हमारे शो में है। तो इसको हम थोड़ा सा डिस्क्लोज करेंगे और वो चाहते हैं दो पंक्तियों के साथ डिस्क्लोज हो, तो कुछ दो पंक्तियां जिससे उन्हें पता चल जाए कि आखिर किस लिए आप यहाँ पर मौजूद हैं।
आ, दो पंक्तियां मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। कोरोना के इस काल के बाद जब हम फिर से जागृत हुए हैं, जीवित हुए हैं, तो जो हमने सीखा है वो कुछ यूं है कि ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो, कल भी ये मौसम सुहाना हो न हो, ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो, कल भी ये मौसम सुहाना हो न हो।
क्या बात है। हम्म। ओ हो हो हो! क्या बात है! अब आप समझ गए ना? <laughs> बिल्कुल एक जाने-माने कवि, जाने-माने ग़ज़लकार, वो जिनको आपने शायद ऐसे कभी फ़ील नहीं किया होगा। तो सर इस टैलेंट के बहुत सारी बातें हम आपसे करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं आपकी शुरुआत से। ज़िंदगी की शुरुआत जब होती है, जब बच्चा स्कूल जाता है, तो कहीं न कहीं बहुत सारे इंटरेस्ट उसमें डेवलप हो जाते हैं। तो ये जो लिखने की कला है, जो कविता लिखने की कला है, जो गज़ल लिखने की कला है, वो कहाँ से आपके ज़हन में आई? कहाँ से इंस्पायर हुए आप?
आह, ये तो बड़ा कठिन प्रश्न इसलिए है कि इसका जवाब मेरे पास नहीं है, परंतु ये कहा जाता है कि साहित्य संगीत कला विहीन साक्षात पशु पुच्छ विषाणहीन।
हाँ।
और जब व्यक्ति के अंदर साहित्य और संगीत आने लगता है तो थोड़ा थोड़ा वो इंसान होने लगता है।
जी।
तो शायद मैं इंसान होने लगा तो मेरे अंदर ये कला आई। और अगर मैं इसको सब्सटेंशिएट करना चाहूँ तो ये बात है लगभग 2005 की, जब मैं मेरठ में पोस्टेड था तो मैं मधुशाला की पंक्तियाँ मुझे काफ़ी पसंद थी, मेरा पसंदीदा ग्रंथ हरिवंश राय बच्चन जी की, तो वो मैं गाया करता था।
अ अ, हरिवंश राय बच्चन साहब की। जी।
तो वहाँ पे मेरठ में कवि सम्मेलन हुआ करते थे, तो हमारे काफ़ी मित्र आते थे उस कार्यक्रम को सुनने के लिए।
हुँ।
मैं जनरली चीफ गेस्ट वगैरह हुआ करता था ऐसे कार्यक्रमों का।
जी।
तो <clears throat> लोग फरमाइश किया करते थे कि मधुशाला सुनाओ, और जब मधुशाला गा के सुना देता था तो प्रोग्राम डिस्टर्ब हो जाता था।
हुँ।
वो कवि सम्मेलन का चूँकि एक बढ़िया प्रोग्राम होता है। एक बहुत बड़े कवि हुए हैं हैं अभी डॉक्टर हरिओम पवार जी, तो उन्होंने एक दिन मुझे उन्होंने बड़ा प्यार से हड़काया कि अपनी कविता क्यों नहीं सुनाते हो तुम, दूसरे की कविता क्यों सुनाते हो, ये मंच की परंपरा के खिलाफ है।
अरे वाह! क्या बात है। हुँ।
तो बुज़ुर्ग थे मेरे, मुझे भी थोड़ा सा अजीब सा लगा, हमें वहाँ का चीफ गेस्ट था।
जी।
तो फिर मैंने अंदर से विचार आया कि मैं क्यों नहीं चार पंक्तियाँ लिखता हूँ, अगली बार मिलेंगे तो सुनाऊंगा ज़रूर।
ओ हो हो हो! क्या बात है।
तो मैंने वो चार पंक्तियाँ शुरुआत की लिखी वहाँ पे, ये सोच कर कि इस बार हरिओम पवार सर मिल गए कहीं किसी मंच पे तो उनको सुनाऊंगा ज़रूर।
हाँ। <laughs>
हालांकि मेरा ट्रांसफ़र हो गया, मैं नहीं सुना पाया। वहाँ से उन्नाव आया। उन्नाव बहुत ही रिच है कवि सम्मेलन साहित्य के लिए।
हुँ। जी।
और उन्नाव में फिर मैं जब चीफ गेस्ट बनता रहा लोगों का, जनरली मैं चीफ गेस्ट बहुत बनता था, मैं बड़ा इजी अवेलेबल हूँ चीफ गेस्ट के लिए।
<laughs>
तो वहाँ जितने प्रोग्राम्स होते थे वहाँ से धीरे धीरे कविता मेरे अंदर इनकलकेट कर दी गई सुनते सुनते, और फिर मैंने कविता लिखना जाने कब शुरू कर दिया, लेकिन शुरू कर दिया।
हुँ। अच्छा, पहली चीज़ हमेशा याद रहती है लोगों को, पहला प्यार, पहला बनाया हुआ खाना, पहला लेटर, पहली जॉब, पहली मारपीट, पहला दंड, पहले स्कूल की शिक्षा, सब कुछ याद रहता है। तो क्या आपको पहली अपनी कविता याद है?
हाँ, पहली कविता याद है, मैं उसकी दो लाइनें आपको सुनाता हूँ।
क्या बात जी, जी, बिल्कुल।
मेरी पहली कविता बहुत ही सिंपल थी, शायद साहित्यकार सुन के इसको हंसेंगे, लेकिन जब नई नई कोई कविता लिखता है तो ऐसे लिखता है।
जी। <laughs>
तो मैंने यूँ लिखा था कि उसके आने का इंतज़ार करो,
ओ हो हो!
उसके आने का इंतज़ार करो, तुम भी अश्कों का कारोबार करो। और हाथ में मेहंदी लगा लो फिर से, हाथों में मेहंदी लगा लो फिर से, सुर्ख हाथों से मुझे प्यार करो, सुर्ख हाथों से मुझे प्यार करो, तुम भी अश्कों का इंतज़ार करो।
अरे वाह! क्या बात है।
और प्यारी सी पंक्ति से मैंने लिखी थी कि खुदकशी करने की कोशिश तो करो।
जी, जी।
जब व्यक्ति टूटता है तो उसको किसी पर विश्वास नहीं होता, तो मैंने उसे एक विश्वास दिलाने की बात कही कि खुदकशी करने की कोशिश तो करो, मौत पे कुछ तो एतबार करो, मौत पे कुछ तो एतबार करो, तुम भी अश्कों का कारोबार करो।
जी, जी, जी। हाँ। आहाहाहा! क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ओह हो हो! क्या बात है, क्या बात है। अगर ये आपकी पहली कविता थी, तो मैं सलाम करता हूँ आपकी लेखनी को। भई पहली बार में जब इतने इतना अच्छा आपने लिख दिया तो मैं समझ सकता हूँ कि आगे आपकी लिखावट, आपकी जो कविताएँ होंगी वो कहाँ तक पहुँच गई होंगी। तो ये सर जो आपकी फीलिंग्स आई, कहते हैं कि जब हमारी कलम चलती है तो हमारे अंदर की भावनाएँ निकलती हैं।
हाँ।
तो ये भावनाएँ, इनके पीछे कोई कहानी है?
आ, कोई कहानी तो ज़रूर है, पर इतनी ऐसी कहानी नहीं है कि मैं पब्लिकली बता सकूं, लेकिन एक कोई सज्जन बहुत कष्ट में थे, तो उनको जब मैंने देखा तो मैंने उसी पर ये चार लाइनें लिखी थी।
<laughs> जी।
पहले दो लाइनें लिखी थी, फिर वो चार छः आठ करके गज़ल होती चली गई। तो आप जब दर्द देखते हो, हम लोग ऐसी जॉब में रहते हैं फील्ड में कि हमेशा सामने वाले का कष्ट दिखाई देता है, तो उसको अपने आप हृदय से वो जब कविता के रूप में बाहर निकलती है, या यूँ कह लीजिए कि जब खीज होती है किसी बात को लेके, सिस्टम को लेके, समाज को लेके कि नहीं ये गलत चल हो रहा है, तो उसको हमारी सेवा जो है वो अलाउ नहीं करती, कि इजाज़त नहीं देती कि उसको हम सीधे सीधे कह सकें।
हुँ। हुँ। राइट।
तो उनको कविता में ढाल कर कह देना आसान होता है और उससे स्वयं को भी संतुष्टि मिलती है और आप अपनी बात कह भी ले जाते हो।
हुँ। हुँ। क्या बात है! ये बिल्कुल सही आपने बात कही है, एक म्यूज़िक और एक कविता, इनके थ्रू लोग अपनी इमोशंस, लोग अपनी फीलिंग्स को बयाँ करते हैं। और I am sure कि कुछ ऐसी फीलिंग्स आपकी ज़िंदगी में ज़रूर हुई होंगी, जो आपने किसी को एक्सप्रेस करने के लिए इस पोएट्री का सहारा लिया होगा। तो जो पहली कविता आपने लिखी उसमें हमने ये फ़ील किया कि कहीं न कहीं वो इमोशंस थे जो किसी के लिए, जो किसी को आपने देखा था उसके लिए बयाँ किए गए थे। तो जब ज़्यादातर आप कविताएँ लिखना शुरू आपने किया, तो आपके दिमाग में कौन-सा थॉट आता था? किसको लेकर आपने कविताएँ लिखना शुरू किया?
जब भी कुछ ऐसी बात दिखाई देती है जो लगता है कि नहीं ये बहुत अच्छा नहीं हो रहा है। जैसे मैं आपको बहुत थोड़ा सा छोटा सा उदाहरण बताऊँ, मैं खुर्जा में पोस्टेड था एक बार, तो वहाँ पे बीस फीट की तीस साठ फीट की रोड थी और चलने के लिए मात्र अट्ठारह फीट जगह थी।
जी, जी। हम्म।
तो मैंने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से वहाँ अतिक्रमण हटाया और मैंने काफ़ी बिल्डिंग्स गिरवा दी। मैं वहाँ पे इस पद पे था कि गिरा सकता था। एक गुमटी को जब मैं उठा कर ले गया तो वहाँ पर उसके उसका पूरा परिवार उसी गुमटी के नीचे रहता था।
गुमटी सर क्या होता है?
गुमटी खोखा जिसको कहते हैं, जिसमें चाय पानी बेचते हैं।
अच्छा, अच्छा, ओके, ओके। जी, जी, जी।
तो वो रात में मैं जब इस टहलने लगा, देखने लगा कि मैंने कितने बड़े कारनामे किए हैं, कितने लोग कितने घर तोड़ दिए, तो मुझे वो परिवार वहाँ दिखा।
हम्म।
तो मैंने उससे पूछा कि यहाँ क्यों रात में रुके हो, ठंड का समय था। तो उसने कहा साहब गुमटी चली गई है और नगर पालिका वापस करेगी तो फिर हम उसी के नीचे रहते थे तो मिल जाएगी तो उसके नीचे रहेंगे। तो फिर मुझे लगा कि कुछ ज़्यादा हो गया।
हम्म।
तो फिर मैंने एक उसमें उससे आहत होके, जो काम मेरा खुद का किया था और सिस्टम में विद इन सिस्टम किया गया था, काम कहीं गलत नहीं था।
जी।
और या फिर जब हम देखते हैं कि लोग मजबूरी में इधर उधर के पैसे लेना शुरू कर देते हैं, तो मैंने एक चार पांच लाइनें लिखी थी कि रोटी खरीद लाया है ईमान बेचकर।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
कोई भी अधिकारी नौकरी में आता है तो बहुत ही उससे आता है कि मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, लेकिन परिस्थितियां शायद उसको सब कुछ नहीं करने देती।
जी, जी। राइट।
रोटी खरीद लाया है ईमान बेचकर, घर में बचा था बस यही सामान बेचकर, घर में बचा था बस यही सामान बेचकर, और गुमटी उठा के ले गई है नगर पालिका, गुमटी उठा के ले गई है नगर पालिका, आया था शहर गांव की दुकान बेचकर, आया था शहर गांव की दुकान बेचकर।
ओ हो हो हो। नगर पालिका। वाह, क्या बात।
और फिर एक ये कि मुंशी, वकील, अहलमद, हाकिम और पेशकार, मुंशी, ये सारे लोग अदालतों मिलते हैं।
हम्म। जी, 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 जी।
मुंशी, वकील, अहलमद, हाकिम और पेशकार, हिस्सा बटेगा सब में फरमान बेचकर, हिस्सा बटेगा सब में फरमान बेचकर।
ओ हो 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 हो, क्या कह दिया, क्या बात है।
हम लोग बीच में कांशीराम आवास बनवा रहे थे, जो आवास की बिल्डिंग होती, वहाँ से मैंने एक शेर उठाया था कि चिट्ठी तो लिख दिया है, पता क्या लिखे बिटिया, चिट्ठी तो लिख दिया है, पता क्या लिखे बिटिया, बाबुल ने शादी कर दिया मकान बेचकर, बाबुल ने शादी कर दिया मकान बेचकर।
हम्म। हम्म। आह, क्या बात है, छू लिया है, क्या बात है।
तो जो हम लोग सामने परिस्थितियां देखते हैं उसको किसी तरह अगर वो ढल जाती हैं तो वही गज़ल हो जाती है, वही शेर हो जाती है।
सर पहली परफॉर्मेंस आपकी कहाँ थी जो आपको लगा कि ये इंटरनेशनल या नेशनल वो परफॉर्मेंस है जिसमें आप थोड़ा भयभीत हो गए थे? हेजिटेशन और ये सारी चीज़ें तो निकल जाती हैं जब स्टेज पे हम परफॉर्म करते हैं, लेकिन पहला ऐसा ज़रूर कोई ना कोई ऐसा इंसिडेंट होता है जब हमारे अंदर घबराहट होती है कि अरे इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे हम परफॉर्म करने वाले हैं, तो वो कोई मेमोरेबल मोमेंट हो जो आप शेयर करना चाहते हैं?
हम्म। हाँ। मैं बहुत ही कम उम्र में मतलब कम उम्र तो नहीं कहेंगे जो कविता की हमारी उम्र थी करीब डेढ़ दो डेढ़ एक डेढ़ साल में बाद ही जब मैंने मंच शुरू किया मंचीय कविताएं होती हैं तो मुझे दुबई से निमंत्रण आया कविता सुनाने के लिए।
जी। अच्छा। हुँ। हुँ। जी।
आ, मुझे अभी तक पता नहीं कि वहाँ तक मेरा नाम किसने पहुँचाया था लेकिन दुबई में एक छब्बीस जनवरी को एक सलाउद्दीन साहब है वो पिछले बीस वर्षों से गणतंत्र दिवस पे कार्यक्रम कराते हैं।
<chuckles> अच्छा।
तो देश की सेवा और दुबई में जाके मुशायरा पढ़ना तो बड़ा अजीब सा लगा मुझे। मैंने सरकार से अनुमति ली अनुमति भी मिल गई। आ, आप विश्वास करोगे तो मैं हवाई जहाज़ में कभी चढ़ा ही नहीं था तब तक उस समय।
आह। अच्छा।
अब दुबई तक उड़ के जाना था तो मैं किसी से बात कह भी नहीं सकता था कि साहब मैं दुबई जा रहा हूँ मैंने तो प्लेन देखा नहीं है।
<laughs>
तो वहाँ से घबराहट शुरू हुई कि यार कैसे प्लेन में चढ़ा जाता है।
जी। हुँ।
खैर इत्तफाकन मेरे एक परम मित्र हैं डॉक्टर कलीम कैसर अच्छे शायर हैं तो उनका मुझे साथ मिला और मैंने उन्हें बताया तो नहीं कि मैं कभी चढ़ा नहीं हूँ लेकिन मैं उनको ऑब्ज़र्व करता रहा और मैं दुबई पहुँचा।
जी।
आ, मुझे लगा दुबई में बड़े कठिन शेर सुनाने पड़ते होंगे बड़े वो सुनाने पड़ते होंगे।
हुँ।
तो जब तक मैं दुबई के मंच पे जाकर नहीं बैठ गया और वहाँ पे पाकिस्तान से अमेरिका से इंडिया से इवन दुबई के इंटरनेशनल शायर्स आते हैं तो बट नेचुरली मेरे लिए एक ऐसा अनुभव था कि बहुत घबराहट थी।
Exactly, exactly.
आ, लेकिन मैंने जब वहाँ एक बार मंच और माइक सामने आ गया तो मैं अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ गया तो that was a very good मुशायरा और उसके बाद से मैं कई बार जा चुका हूँ वहाँ पे।
ओह हो, हो, हो!
और पहली बार जो घबराहट पहली बार कहीं से हुई थी वो दुबई नाम सुन के हुई थी।
<laughs> तो सर वहाँ पे जो आपने परफॉर्मेंस दी थी उसकी कुछ पंक्तियाँ अभी याद हैं आपको?
हाँ वहाँ एक्चुअली दुबई में मैंने कई परफॉर्मेंस दी लेकिन फर्स्ट टाइम जब मैं गया था तो मैंने प्रेम पर एक कविता पढ़ी थी।
जी। वाह!
वही दो लाइनें सुनाता हूँ आपको।
क्या बात है! हम चाहेंगे सर। जी, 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 जी।
<clears throat> कि रात भर चांद करवट बदलता रहा रात भर चांद करवट बदलता रहा वो भी सोया नहीं मैं भी सोया नहीं यूं तो तुम खो गए गैर के हो गए यूं तो तुम खो गए गैर के हो गए याद आए बहुत पर मैं रोया नहीं, रात भर चाँद करवट बदलता रहा।
आहाहा! आहाहा! क्या बात है! क्या बात है! वाह वाह! क्या बात है, क्या बात है। क्या बात है, क्या बात है।
तो इसकी मुखड़ा था जो मैंने वहाँ सुनाया था, बट अच्छा लगा था।
जी, जी, जी। दो लाइनें अ, विष्णु सक्सेना की भी मुझे इसी तर्ज पे याद आती हैं कि जब किसी से मोहब्बत हो जाती है, बहुत सारी लोग ये बोलते हैं हम आपके लिए ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो उनकी दो लाइनें मुझे याद आती हैं, सेम आपकी तर्ज पर कहता हूँ कि वो संभालेंगे क्या अब ये दामन मेरा, वो संभालेंगे क्या अब ये दामन मेरा, खुद दुपट्टा भी जिनसे संभलता नहीं, तो तुमने पत्थर का दिल मुझको कह तो दिया, पत्थरों पर लिखोगे मिटेगा नहीं।
हम्म हम्म क्या बात है। हाय हाय। <laughs> पत्थरों पे लिखोगे मिटेगा नहीं, मिटेगा। हाँ, क्या बात है विनय।
तो सर जब जो लोग हमें इस समय सुन रहे हैं उनका दिल भी संडे की इवनिंग में ऐसा हो गया होगा कि मेरा संडे आज सार्थक हो गया है। सो सर एक कविता हम ऐसी और चाहेंगे जो आपके बड़ा दिल के करीब रहती है। जब भी आप ऐसा महसूस करते हैं कि कोई कहता है कि आप अपनी फीलिंग्स को बयां करें या आप अपनी एक वन ऑफ द फेवरेट कविता सुनाएं, तो कौन सी कविता आप सुनाते हैं?
देखिए ये तो कविताओं के साथ अन्याय हो जाएगा मेरी, अगर आप अपने फेवरेट कविता की सुनाएंगे।
<laughs> ये तो <laughs> जी, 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 जी।
और कोई भी कविता बहुत छोटी नहीं होती, तो तीन चार मिनट लेती है।
जी, वो इसी तरह से होता है कि अगर हमारे 4 बच्चे हैं तो पिता के लिए चारों बच्चे समान होते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है ना कि एक बच्चे को लाओ ज़रा हमें कुछ दिखाना है, तो एक बच्चे को हम ले आते हैं। प्यार कम नहीं होता, लेकिन हाँ एक
तो एक बच्चा मैं आपके सामने ले आता हूँ और जल्दी जल्दी सुना दूंगा।
जी, जी। जी।
आ, हम लोग जब छोटे थे, ये व्यक्तिगत अनुभव की कविता है, तो आजकल के प्रेम में और विगत वर्षों के प्रेम में क्या अंतर होता है, इसको अगर हम आपस में कंपेयर करने की बात करें तो आजकल तो प्रेम ऐसे ही होता है कि चार बजे प्रेम हुआ और साढ़े चार बजे हो सकता है कि टूट भी जाए।
जी।
लेकिन पुराने ज़माने में जो प्रेम होता था, हाँ, मेरी एक अपनी स्वयं दादी की सिस्टर थी, उनको हम लोग सबको मौसी कहा करते थे।
बरसों बरसों का है। जी।
तेरह वर्ष में उनका विवाह हुआ था, चौदह वर्ष में वो विधवा हो गई थी, निन्यानवे वर्ष वो जीती रहीं।
ओह! अरे रे रे रे!
और जो उनका जीवन शैली थी, उस जीवन शैली पे मैंने एक उनके जाने के बाद छोटी सी कविता लिखी थी।
जी, जी, बिल्कुल, प्लीज़।
और उसका एम ये था कि वो पूरे, चूँकि समाज में ऐसा उसमें होता नहीं था कि लोग दूसरा विवाह कर लें तो वो जीवन जीना पड़ता था, तो वो घर पे काम करती थी, कद्दू वद्दू छीलती रहती थी, सबकी बहुत प्रिय थी, सब लोग, पूरा दुनिया उनको मौसी ही कहा करता था।
जी। जी।
तो हमने एक वो किया, उसमें टेलीविज़न आया था, एट्टी टू एटी फोर की बात है। तो हम सब लोग गर्मी की छुट्टियों में गांव में इकट्ठा हुए, सारे बच्चे, किशोरावस्था के बच्चे, चाचा नाना काका के।
जी।
तो किसी ने छेड़ दिया कि ये इश्क क्या होता है, मोहब्बत क्या होती है।
<laughs>
तो कुछ लोग इश्क सुने नहीं थे, कुछ मोहब्बत नहीं सुने थे, कुछ प्यार ने, कुछ ने सुना था, कुछ ने कुछ बताया, कुछ ने कुछ बताया। तो सबने तय किया, सारे बच्चों ने मिलके, कि मौसी बताएगी कि इश्क क्या होता है।
अरे! <laughs>
तो वो रियल घटना है, हम सबके सब मौसी के पास बैठे कि मौसी बहुत कहानी सुनाती है, इश्क वाली कहानी सुनाओ।
<laughs>
तो मौसी अपनी बातें कहने लगी और उस पर मैंने एक छोटी सी कविता लिखी कि बच्चे दादी से मोहब्बत की कहानी पूछें, बच्चे दादी से मोहब्बत की कहानी पूछें, कैसी थी बीते ज़माने में जवानी पूछें, बच्चे दादी से मोहब्बत की कहानी पूछें, कैसी थी बीते ज़माने में जवानी पूछें, बच्चे दादी।
जी, जी। ओ हो हो हो! ओह हो हो! क्या बात है, क्या बात है!
दादी बताना शुरू करती है अपनी कहानियाँ। बच्चे आजकल के युग के बच्चे हैं, मोबाइल एज के बच्चे, व्हाट्सएप एज के बच्चे, तो उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या बता रही हैं। देखिएगा बच्चे, दादी ने बताया कि पहले जो है प्रेम मछ मछली जैसा हुआ करता था, प्रेम जो है जौहर व्रत व्रत जैसा हुआ करता था, प्रेम राधा जैसा हुआ करता था।
जी।
बच्चे प्रश्न पूछ रहे हैं कि क्यों तड़पती है दरिया से निकाली मछली, क्यों तड़पती है दरिया से निकाली मछली, लगाए आग क्यों, लगाए आग क्यों बरसात का पानी पूछे, लगाए आग क्यों बरसात का पानी पूछे, बच्चे दादी से मोहब्बत की कहानी पूछे, बच्चे दादी से।
ओ हो हो हो! काली मछली। ओए होए होए होए! क्या बात है, क्या बात है! वाह, वाह!
दादी ने आगे बताना शुरू किया, बच्चे प्रश्न पूछते हैं कि पिया की लाश पे सिंदूर सती हो जाए, पिया की लाश पे सिंदूर सती हो जाए, कैसे जौहर करें, कैसे जौहर करें ये महलों की रानी पूछें, कैसे जौहर करें ये महलों की रानी पूछें, बच्चे दादी से मोहब्बत की कहानी पूछें, बच्चे दादी से कि कौन राधा थी, कौन मीरा, कौन थी रुक्मिन।
जी। जी, जी, स्वागत है। हुँ। दो सती हो जाए। आहाहाहा! क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है! हाँ, हाँ, हाँ।
राधा कृष्ण को, कृष्ण राधा को प्यार करते हैं, मीरा राधा मीरा कृष्ण को प्यार करती है और रुक्मिन उनकी पत्नी है।
जी। राइट।
तो इस पर एक प्रश्न बच्चे खड़ा करते हैं क्षमा मांगते हुए सभी से कि कौन राधा थी, कौन मीरा, कौन थी रुक्मिन, कौन रानी थी,
हाँ। जी।
कौन रानी थी और कौन दीवानी पूछे, कौन रानी थी और कौन दीवानी पूछे, बच्चे दादी से मोहब्बत की।
ओ हो हो! ओ हो हो हो! क्या बात है, क्या बात है!
एक जो थोड़ा सा किशोरावस्था, थोड़ा सा बड़ा सा बच्चा था, उसने कहा दादी तुम दुनिया भर की तो सुना डाल रही हो, अपनी वाली नहीं बता रही हो।
जी। <chuckles> <laughs>
तो दादी अपनी वाली क्या बताए बच्चे।
जी, जी।
तो दादी के पास एक बक्सा रखा हुआ था और होता जनरली है उनके पास इतना ही रहता है, उस बक्से में दादी सामान रखती थी, उसकी चाबी अपने पास रखती थी, किसी को देती नहीं थी।
हुँ।
और घर की सारी महिलाएं, सास बहू देवरानियाँ उनकी इसलिए सेवा करती थी कि इसमें खजाना होगा, बटेगा बाद में, हमारे आपके घर की कहानी है।
बक्से में, हाँ, कुछ है उसमें, हाँ। <laughs>
लेकिन एक दिन बच्चे के हाथ में वो पड़ जाती है और उससे उस ताले को खोल कर देखने की कोशिश की इसमें है क्या।
हाँ। हाँ।
वहाँ से पंक्तियाँ उठाता हूँ कि लाल चूनर है, वो जो कभी नहीं दोबारा पहनी जा सकी, क्योंकि वैधव्य के बाद आप लाल वस्त्र नहीं पहन सकते थे।
अरे वाह! ओह! जी, जी, जी।
लाल चूनर है कमर बंद और चंद खत मैले, लाल चूनर है कमर बंद चंद खत मैले, इन्हीं में ठहरी, इन्हीं में ठहरी मोहब्बत की रवानी पूछे, इन्हीं में ठहरी मोहब्बत की रवानी पूछे, बच्चे दादी से मोहब्बत की कहानी पूछे, बूढ़ी आँखों में जाने कौन तैर कर गुजरा, भीगी आँखों में, बूढ़ी आँखों में जाने कौन तैर कर गुजरा, है जो नादान, है जो नादान वही बात सयानी पूछे, है जो नादान वही बात सयानी पूछे, बच्चे दादी से मोहब्बत की कहानी पूछे, बच्चे दादी से।
आहाहा! क्या बात है, क्या बात है! ओ हो हो! क्या बात है! ये इश्क है, क्या बात है, क्या बात है! क्या बात है! क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है! क्या बात है! बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। क्या बात है, बहुत सुंदर। हमें तो ऐसा फ़ील होने लगा कि एक कवि सम्मेलन का मैं हिस्सा बन गया हूँ। आज star of The City को आपने एक नए मुकाम पे पहुँचा दिया है। सर बहुत सारी आपने परफ़ॉर्मेंस दी हैं। कोई ऐसी नेशनल या इंटरनेशनल परफ़ॉर्मेंस जो आपके लिए हमेशा यादगार रही हो, कोई ऐसी घटना जो आप हमेशा याद करते हो और उसको याद करके कहीं न कहीं आपके चेहरे पर मुस्कुराहट या ग़म या किसी तरह के भाव आ जाते हैं, कोई ऐसी घटना जो आप शेयर करना चाहते हो?
कई घटनाएँ हैं, उसमें से एक बताता हूँ मैं आपको।
जी।
आदरणीय स्वर्गीय गोपाल दास नीरज जी एक कवि सम्मेलन में हमारे साथ थे।
जी।
बल्कि दो घटनाएं बताता हूँ। तो एक बार वो आ, उनके पास जब मंत्री पद का दर्जा था, मैं संभल में पोस्टेड था, मेरे पास कलेक्टर का चार्ज था उस समय। तो संभल बड़ा कंजेस्टेड इलाका है, तो वहाँ से गुजर रहे थे वो, आ, तो उन्होंने कहा कि मुझे क्रॉस करा दो, एस्कॉर्ट करके बाहर तक निकलवा दो।
जी। अच्छा।
तो हमने कहा सर आप जा कहाँ रहे हैं? तो उन्होंने कहा मैं अमरोहा में एक मुशायरे में जा रहा हूँ। तो मैंने कहा मैं आपको मुशायरे तक छोड़ देता हूँ, अमरोहा तक छोड़ देता हूँ, संभल अमरोहा बगल बगल है। खैर उन्होंने मुझे अपनी गाड़ी में बैठा लिया और हम दोनों उस मुशायरे में पहुँचे। वो अंतर्राष्ट्रीय मुशायरा था और जहाँ पर नेट से रिले हो रहा था पूरे करीब छप्पन कंट्रीज़ में, और बहुत ही शानदार मुशायरा था।
अच्छा।
रास्ते में उन्होंने कहा कि तुम्हें भी शायरी करनी है, तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि मैं कैसे कर पाऊँगा, कोई तैयारी नहीं, कुछ नहीं, और ऑल टुगेदर डिफरेंट ऑडियंस वहाँ पे रहेगी, अंतर्राष्ट्रीय ऑडियंस रहेगी। तो उसके पहले वहाँ की एक दरगाह है, हम उस दरगाह पे गए। मैं बड़ा थ्रिल्ड था कि मैं पढ़ूंगा कैसे और उनकी आवाज़ को उनको मना नहीं कर। तो दरगाह पे जब मैं गया वहाँ पे, तो घटना इसलिए मुझे याद है कि वहाँ पे अमरोहा में एक दरगाह है जहाँ पे बिच्छू हाथ पे रख देते हैं और वो बिच्छू काटता नहीं है।
अच्छा।
तो वो वहाँ के मौलवी साहब ने बिच्छू रख दी मेरे ऊपर। मैंने कहा काट लेगा। उन्होंने कहा नहीं, आप अच्छे दिल से आए होगे तो नहीं काटेगा।
ओह!
मैंने कहा मौलवी साहब ये हमको पता है और आपको पता है कि मैं अच्छे दिल से आया ना, इसको क्या पता होगा।
<laughs>
तो मैं बड़ा घबराया, लेकिन वो थोड़ी देर तक मेरे ऊपर काले रंग का बिच्छू था, रेंग के चला गया। उससे मुझे प्रेरणा मिली कि अगर ये ऐसी जगह है तो मैं यहाँ पे फेल नहीं होऊंगा। तो मैंने वहाँ पे तीन चार लाइनें लिखी और वही जाकर मैंने वहाँ सुनाया। तो उसको नीरज जी ने उसकी बड़ी तारीफ़ की।
अच्छा, अरे वाह!
तो हमने कहा कि देखिए आप एक पवित्र जगह पे एक कविता सुनाने जा रहे हो, मुशायरा सुनाने जा रहे हो, आप बिल्कुल भी तैयार नहीं हो, और फिर आपने वो चीज़ सुना दी जो आपने तुरंत लिखी थी और उसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बहुत फेवर किया, बहुत वो किया गया, तो बहुत अच्छा लगा था वहाँ पे। इसी प्रकार अलीगढ़ के एक प्रोग्राम में नीरज जी ने बहुत तारीफ़ की मेरी गज़ल की, तो मुझे वो अच्छा लगा था।
हुँ।
जब आप कोई आनी एक बड़े कवि ऐसे होते हैं कि वो अगर आपको दिल से तारीफ़ करते हैं तो ही तारीफ़ करते हैं, अदरवाइज़ वो नहीं करते हैं।
जी। हुँ।
तो जब बड़ा कोई व्यक्ति तारीफ़ करता है तो अच्छा लगता है। तो उन्होंने जो तारीफ़ की वो तारीफ़ काबिल तारीफ़ है।
क्या बात है! हाँ, बहुत बढ़िया बात। तो अ, ये जो आपने कविता अ, लिखी जिनकी तारीफ़ हुई, अगर आपको इस समय याद हो तो मैं चाहता हूँ कि 2 लाइनें हमारे तमाम सुनने वाले भी सुनें।
हाँ, नहीं, मैं अलीगढ़ में जो सुनाया था वो मैं सुना देता हूँ, वो वाली तो नहीं सुनाता आपको।
जी।
अलीगढ़ मैंने एक कविता सुनाई थी कि अब अदालत में खड़ी मूरत रुआंसी हो रही है, अब अदालत में खड़ी मूरत रुआंसी हो रही है, अब कहाँ इस मुल्क में कातिल को फांसी हो रही है, अब कहाँ इस मुल्क में कातिल को फांसी हो रही है।
ओहो हो! आय हाय! क्या बात है!
और फिर उसके बाकी शेर मैं छोड़ देता हूँ। एक शेर ये सुन लीजिए उसमें कि प्रवचनों में गुरु जी के प्रवचनों में, गुरु जी के शेख की तकरीर में ये मजहबी चट्टान पे खंजर तराशी हो रही है, मजहबी चट्टान पे खंजर तराशी हो रही है। और एक विस्फोट के बाद का दृश्य है कि बच गए मासूम बच्चे, जाने क्या क्रियाक्रम, बच गए मासूम बच्चे, जाने क्या क्रियाक्रम, दो दिनों से चीर घर में लाश बासी हो रही है, दो दिनों से चीर घर में लाश बासी हो रही है।
ओहो ओहो, क्या लिख दिया सर।
तो पूरी गज़ल तो लंबी हो जाएगी।
हम्म।
तो इसकी काफ़ी खड़े होकर नीरज जी ने जब तारीफ़ की तो वो तारीफ़ जो होती है वो अच्छा लगता है, अदरवाइज़ तो ऑडियंस करती ही रहती है, लेकिन कोई बड़ा व्यक्ति जब करे और उसी स्टेचर का व्यक्ति करे तो बहुत अच्छा लगता
हम्म। क्या बात है। दो लाइनें मुझे नीरज सर की याद आ रही हैं। उन्होंने कहा था कि ज़िंदगी में कभी किसी की वो गलती नहीं होती, वो सर्कमस्टेंसेस, वो सिचुएशन, वो शायद उसको मजबूर कर देते हैं। उन्होंने दो लाइनें लिखी थी कि मद मदिरा मधुशाला साकी, मद मदिरा मधुशाला साकी, प्याले का कोई दोष नहीं, दोषी वो पीने वाला है पीकर जिसको होश नहीं।
है। हम्म, क्या बात है।
हम ये जानना चाहेंगे कि चलते चलते जो हमारे तमाम लोग हमें सुन रहे हैं और आज उनको ऐसा फील हो गया कि जैसे एक कवि ने ही कवि सम्मेलन इसको बना दिया है, तो हम चाहते हैं कि वो इंसान जो आज हमारे बीच मौजूद हैं, चलते चलते हमारे तमाम सुनने वाले श्रोताओं को कुछ संदेश दें।
संदेश तो ये है कि आपके ऊपर जो माता पिता का आशीर्वाद रहता है वो हमेशा आपको सही राह दिखाता है, तो हमें अपने माता पिता की सेवा करनी चाहिए।
जी।
बेसिक संदेश है ये। प्रातःकाल उठकर रघुनाथा मातु पिता गुरु नावही माथा। लगता है वो छोटी सी चीज़ है पर है बहुत बड़ी चीज़, और उसका एक ताज़ा उदाहरण मैं हूँ। अभी जब हम लोग कोरोना काल में गुजरे तो व्यक्ति मानसिक रूप से विकृत हो गया, इतनी लाशें देखी, इतने वो देखी, हम लोग तो लगातार लगे रहे किसी न किसी प्रकार की सेवा में।
जी। जी।
तो मुझे हमेशा हर पल नए झील से जीने की इच्छा होती है। किसी शायर ने यह बात कही है कि तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, मैं एक शाम चुरा लूँ अगर बुरा न लगे।
ओहो हो हो।
तो आज आपने जो शाम दी है इसके लिए भी धन्यवाद।
अरे सर, हमारा सौभाग्य।
और फिर मैंने जहाँ से बात शुरू की थी मैं वहीं पे वही गज़ल मैं सुनाता हूँ आपको कि ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो, कल भी ये मौसम सुहाना हो न हो, ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो, कल भी ये मौसम सुहाना हो न हो।
जी।
वक्त की पाबंदियों में ज़िंदगी, वक्त की पाबंदियों में ज़िंदगी, सांसों का क्या आना जाना हो न हो, सांसों का क्या आना जाना हो न हो, ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो।
आ हा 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 क्या बात है, क्या बात है।
और शेर ये देखिए कि जिस शहर में तुम बड़े मशहूर थे, जिस शहर में तुम बड़े मशहूर थे, कल वहाँ का आबदाना हो न हो, कल वहाँ का आबदाना हो न हो, ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो।
ओहो ओहो क्या बात है। बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा।
कि जो मकान तुमने बनाए उम्र भर।
जो मकान तुमने बनाई उम्र भर। जी।
आप कभी नोएडा की गलियों में सेक्टर्स में घूम के आए, जिनके पाँच छः सात मकान होते हैं, उनसे पूछिए कि इन मकानों में रहता कौन है, तो एक कुत्ता और एक चपरासी।
जी जी जी। जी। <laughs> सच बात है।
हाँ, जो मकान जो मकान तुमने बनाए उम्र भर, वारिसों का वो ठिकाना हो न हो, वारिसों का वो ठिकाना हो न हो, ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो, कल भी ये मौसम सुहाना हो न हो।
आ हा हा सच्चाई, आज की सच्चाई, क्या बात है। क्या बात है, क्या बात है।
रेत की मुट्ठी पे मत तू फ़क्र कर,
रेत की मिट्टी पर तू न फक्र कर।
रेत की मुट्ठी, रेत की मुट्ठी पे मत तू फ़क्र कर, रेत की मुट्ठी पे मत तू फ़क्र कर, क्या पता कल ये खजाना हो न हो, क्या पता कल ये खजाना हो न हो, ज़िंदगी का क्या ठिकाना हो न हो, कल भी ये मौसम सुहाना हो न हो।
आ हा हा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्या बात है। बहुत सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ हाँ हाँ। ओ हो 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 क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। सर, कैसे हम शुक्रिया अदा करें। आप हमारे स्टूडियो में आए, इतना कीमती समय दिया, इतनी अच्छी बातें और इतनी अच्छी कविताएं हमारे सामने रखी। आपका स्टूडियो में आने के लिए तहे दिल से शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया आपको मुझे यहाँ बुलाने के लिए, एक अच्छी सी शाम देने के लिए, और जो हमारे ऑडियंस हैं जो हमें सुन रहे हैं उनके लिए भी आप इस चैनल को ज़रूर सुने। बहुत ही शानदार चैनल है और इतने शानदार विनय जी हैं, सुनते रहिए।
अरे सर, Radio KGMU Goonj 89.6 FM।
Thank you.
अत्यंत हर्ष और गर्व की बात है कि रेडियो KGMU गूंज आप हमारी फ्रीक्वेंसी 89.6 मेगाहर्ट्ज़ पर तो सुन ही सकते हैं, साथ ही विश्व के किसी भी कोने में सुन सकते हैं हमारे KGMU Goonj के एप्लीकेशन के साथ, जो अब एंड्रॉइड और आईओएस दोनों पर मौजूद है। एंड्रॉइड यूजर्स हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पर और आईओएस यूजर्स ऐप स्टोर पर जाकर टाइप करें KGMU Goonj और डाउनलोड करें जानकारी और मनोरंजन से भरपूर हम सबका अपना radio station radio KGMU Goonj 89.6 FM।
Radio KGMU Goonj 89.6 FM.